हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू सावल ग्लासीज, कैसे हो आप लोग सभी, मिरा नाम है दीपक कुमार, सावल ग्लासीज, अबोहर से आज 30 मार्च 2020, educationrecruitmentboard.com की वेबसाइट के उपर, अभी अभी एक और ओफिशियल न्यूज जो है, वो अपलोड होई है वो क्या खबर है कि ETT वाले students, जो 1664 jobs में अपलाई करने जा रहे हैं, अगर उनके column पर जाकर मैं क्लिक करता हूँ, तो अभी अभी ये news आई है कि registration करने की date भी उनकी extend कर दी गई है, अभी जो नई date निकल कर हमारे सामने आई है, वो 15 April आई है तो ETT वाले students 15 April तक अपनी registration करा सकते हैं, और fees के बारे में भी आसुबह नोटिस आया था कि sufficient days will be given to candidate to deposit fees, तो fees के बारे में भी हमें sufficient days मिले हैं, registration की date भी 15 April extend कर दी गई है यहाँ एक important बात यह है कि ऐसी information अभी beard के column में नहीं है, मनले कि जो student master cadre का exam देने जा रहे है अगर master cadre वालों की भी date extend होती है, तो मैं आपनों को बताऊंगा, फिलहाल यह news सिरफ और सिरफ ETT वालों के लिए है तो यही खबर देने के लिए मैंने यह video बनाई थी, उमीद करता हूँ, यह news आपनों को अच्छी लगी होगी अगर आपनों का कोई doubt है तो इस video के निचे comment कर सकते हो, अगर अभी तक ETT का paid group किसी ने join ना किया हो, अभी भी वो batch को join कर सकते हो 17 दिन से यह group चल रहा है, 17 दिन की classes आपको provide की जाएंगी, हर रोज आपकी 4 गंटे classes होती है Science, Social Science, English और Mathematics के lecture आज भी आपके जारी है, तो इस 21 दिन के lockout के time period को आप लोग constructive way से use करते हुए, घर बैठे ETT की त्यारी कर सकते हो पूरी जानकारी के लिए, आप लोग मेरे असाहिल सर के contact number के उपर contact कर सकते हो, 95693-66100 या 99888-32392 Thank you very much students, मिलते हैं हमारे next session में, wish you good luck, bye, take care